onlineclasses में आपका स्वागत है। कक्षा चार, पर्यावरण अध्ययन, पाठ छः, पेड़ पौधों की देखभाल। पिछले पाठ, पिछली कक्षाओं में हमने पेड़ पौधों के बारे में, जड़ के बारे में और तने के बारे में जानकारी हासिल की थी। पेड़ लगाते हैं लेकिन उनकी देखभाल और उनकी सुरक्षा भी जरूरी है, नहीं तो पेड़ जल जाते हैं, गल जाते हैं और सूख जाते हैं या अन्य जीव जंतु उन्हें खा जाते हैं। इसलिए पेड़ पौधे लगाने के साथ साथ उनकी सुरक्षा और उनकी देखभाल बहुत ज़रूरी है। आज हम उनकी सुरक्षा और उनकी देखभाल के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। पेड़ पौधों की सुरक्षा। पेड़ पौधों की सुरक्षा हमें बाहरी जीव जंतुओं से फसल और पेड़ पौधों को बचाने के लिए करनी पड़ती है। आप चित्र में देख रहे हो, पहला चित्र है खेत में खड़ा अड़ुआ बिच्छू का। आपने जिनके खेत हैं उन्होंने अपने खेत में, नहीं तो एक गांव से दूसरे गांव जाते समय रास्ते में हम खेतों में अक्सर हमने ऐसा दृश्य देखा है। किसान बाहरी जीव जंतुओं से अपनी फसल की सुरक्षा के लिए लकड़ी का खांचा बनाकर उसे कपड़े पहनाता है, जो एक खड़े हुए इंसान जैसा दिखता है, जिसे देखकर पशु पक्षी भ्रमित हो जाते हैं और खेत से दूर रहते हैं। इस प्रकार वह अपनी फसल और पेड़ पौधों की सुरक्षा करता है। इसी तरह चाय के बागान होते हैं या सड़कों के किनारे आसपास जो पेड़ पौधे लगे होते हैं, उनसे जानवर जैसे गाय, भैंस, बकरी आदि से पेड़ पौधों को बचाने के लिए उनके चारों तरफ ऐसे जाल का घेरा बनाया जाता है। इसी तरह खेतों के में पक्षियों से और अन्य जीव जंतुओं से फसल को बचाने के लिए उसको जाल से ढक कर भी रखा जाता है। इस प्रकार फसल और पेड़ पौधों की सुरक्षा हमें बाहरी जा, जानवर और जीव जंतुओं से की जाती है। अब हम देखते हैं पेड़ पौधों की देखभाल। पेड़ पौधों की देखभाल भी हमें करनी पड़ती है। ऐसा नहीं होता है कि पेड़ लगा दिया और वो अपने आप बढ़ जाएगा और उसमें फल फूल निकल आएंगे, उसकी हमें देखभाल भी करनी पड़ती है। पाठ में बताया गया है कि एक दिन सीमा और रणजीत के स्कूल में पौधे लगाने का काम हो रहा था। हमारे विद्यालय में भी होता है, हम पेड़ पौधे लगाते हैं ना। उसी तरह पास ही नर्सरी से माली काका को पेड़ पौधों की जानकारी देने के लिए आमंत्रित किया गया। माली काका ने उन्हें पौधों की देखभाल के बारे में जो बातें बताई वो इस पाठ में दी हुई है। आज हम उनको पढ़ेंगे और उनको समझेंगे। हमें पौधों को समय समय पर खाद व पानी देना चाहिए, लेकिन अधिक पानी भी नहीं देना चाहिए। अधिक पानी देने से क्या होता है, पौधे गल जाते हैं। समय समय पर कटाई छंटाई करनी चाहिए, बेकार के पौधों को हटा देना चाहिए। पेड़ खुद पौधों में भी जो अलग अलग जले हुए पत्ते होते हैं, अलग अलग ऐसे कुछ निकला हुआ होता है, तो उनको भी काट कर हटा देना चाहिए और नीचे धरती पर भी, ज़मीन पर भी ऐसे बेकार पौधे लगे हुए हैं, उनको हटा देना चाहिए ताकि क्या होता है कि जो ज़मीन के अंदर जो खनिज लवण और जो भोजन होता है, वो वो पौधे उनको खींचते नहीं हैं, जिससे जो हमें ज़रूरी पौधे हैं, उनकी बढ़, बढ़ाई में रुकावट नहीं आती है और उनकी मैदान की भी, खेत या मैदान जो भी है, उनकी भी साफ़ सफ़ाई हो जाती है। कीड़े या बीमारी लग जाए, जब हम देखते हैं पेड़ पौधों में कोई पौधे जलने लग जाते हैं या पत्ते होते हैं वो कहीं कहीं से ख़राब होने लग जाते हैं या जड़ें उनमें छेद होने लग जाता है, उसके आसपास जीव जंतु मंडराने लग जाते हैं तो इसका मतलब है वो पेड़ पौधों में कीड़े लग गए हैं। तो उनको कीड़ों से भी उनकी बचाव और उनकी सुरक्षा करनी चाहिए। इसके लिए हमें जो जानकार होते हैं, माली होते हैं, बागवान होते हैं या अन्य भी इनके विशेषज्ञ होते हैं, उनसे हमें जानकारी लेकर उन पर दवा छिड़कनी चाहिए। यदि हम गमले में पौधे लगा रहे हैं तो उसमें मिट्टी व खाद का अनुपात हमें सही लगाना चाहिए, यानी ना तो ऐसा ना हो कि खाद ज़्यादा हो जाए या मिट्टी ज़्यादा हो जाए जिससे पेड़ को नुकसान हो। और गमले के पेंदे में एक छेद करना चाहिए जिससे अतिरिक्त पानी हो वो वहाँ से निकल कर बाहर चला जाता है और गमले में भी गर्माहट और गैस नहीं बनती है। इस तरह से हमें पौधे, पेड़ पौधों की देखभाल करना चाहिए। इस पाठ से और इस जानकारी से हमने क्या सीखा? माली काका ने गमले में में पेंदे में छेद करने के लिए कहा क्योंकि वो एक्स्ट्रा पानी होता है, वो जो अतिरिक्त पानी होता है वो निकल जाता है। बेकार पौधों को आ, हमारे जो ज़रूरी पौधे हैं आवश्यक या हमारे काम आने वाले पौधे हैं उनके आसपास कभी कभी अपने आप घास उग जाती है या अन्य पेड़ पौधे उग जाते हैं उन्हें हमें हटा देना चाहिए। इसी तरह कभी कभी हमारे मन में आता है कि जंगल में पेड़ पौधे कौन लगाता है? तो जंगल में पेड़ पौधे लगाते हैं जब पक्षी एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर उड़ कर आते हैं तो वहाँ से वो अपना दाना पानी लेकर आते हैं या कभी कभी उनके पंजों में भी उनके पेड़ पौधों के जो अंश होते हैं वो उनके पंजों में भी आ जाते हैं। जब वो उड़ते हैं तो यही दाना पानी, दाना और पेड़ पौधों के अंश है वो वही खेत में, जंगल में इधर उधर बिखर जाते हैं और जब बरसात की ऋतु आती है तो वे उन बीजों से नए नए पेड़ बन जाते हैं। इस प्रकार हमें पेड़ों की ध्यान रखना चाहिए और उनकी समय समय पर सुरक्षा और देखभाल करनी चाहिए। ऐसा ही कभी कभी मन में आता है कि जंगल में पेड़ पौधों को पानी कौन पिलाता है? जंगल में पेड़ पौधों के बरसात के पानी होता है, उसी से वो अपना भरण पोषण करते हैं और उनमें अवशोषण की क्षमता होती है, यानी कि जब पानी आता है तो उसको इकट्ठा कर लेते हैं और जब ज़रूरत के दिन हो तो वहीं से अपना भरण पोषण करते हैं और सब पेड़ के सभी अवयवों तक भोजन पहुंचाते हैं। कुछ पेड़ पौधे ऐसे होते हैं जो जंगल में ही खिल जाते, पनपते हैं, उन्हें पानी की बहुत कम आवश्यकता होती है। इस प्रकार हमने जाना कि पेड़ पौधों की देखभाल करनी चाहिए और उनमें कीड़े लग जाए तो उनका ध्यान से वापस उनकी देखभाल करके कीड़े हटाना चाहिए, उनकी कटाई छंटाई करनी चाहिए।
इस प्रकार पेड़ पौधों के रख रखाव और सुरक्षा के बारे में हमने जानकारी ली। हमें अपने आसपास से जो पेड़ पौधों की जानकारी करते हैं, जैसे बगीचे का माली होता है, इन सबसे भी बातचीत करके इस बारे में और जानकारी हासिल करनी है। इस प्रकार हमने पेड़ पौधों से इस पाठ से सीखा, जड़ें ज़मीन से पानी व पोषक तत्व अवशोषित करके पूरे पेड़ पौधों को भोजन पहुंचाती है। जड़ों के कारण पेड़ पौधे ज़मीन से जुड़े रहते हैं। कुछ पेड़ पौधों की जड़ें व तनों को हम खाते भी हैं। आपने पहले पिछले क्लासों में पढ़ा है जड़ों के और तनों के बारे में, तो उसमें आपने ये पढ़ा और समझा है। पेड़ पौधे हमारे लिए बहुत उपयोगी है, हवा को शुद्ध करते हैं, भोजन देते हैं और छाया भी देते हैं, वर्षा को आकर्षित करते हैं और मिट्टी के कटाव को भी रोकते हैं। हमारे लिए और जीव जंतुओं सभी के लिए बहुत आवश्यक है। हमें अपने आसपास पेड़ पौधों को लगाकर उनकी देखभाल करनी चाहिए। हमारे विद्यालय में भी बरसात के दिनों में पेड़ पौधे लगाए जाते हैं और हम पर्यावरण दिवस पर भी, भी इसके बारे में जानकारी लेते हैं और पेड़ पौधे लगाते हैं। इस प्रकार हमें वृक्षारोपण करना चाहिए, जिससे हमारे आसपास की वायु भी शुद्ध होती है और प्रकृति भी शुद्ध रहती है। इसलिए हमें तरह तरह के पेड़ पौधे लगाने चाहिए। अब हमें, हमने पाठ को पढ़ लिया है, समझा है और जाना है। आप अपने मित्रों को, अपने आसपास वालों को भी इस पाठ के बारे में और वृक्षों के रोकने, लगाने और उनकी ध्यान रखने और उनके बचाने के बारे में जानकारी देना, आपस में बातचीत करना। वृक्ष बचाओ, खुशहाली लाओ। अब आपका कक्षा कार्य। प्रश्न एक, पेड़ पौधों की सुरक्षा क्यों आवश्यक है? पेड़ पौधों को जीव जंतुओं से बचाने और उनके रख रखाव व नष्ट होने से बचाने के लिए उनकी सुरक्षा आवश्यक है। प्रश्न दो, जड़ें जो हमारे खाने के काम आती है। हम अपनी सब्जियों में, भोजन में जड़ों का इस्तेमाल खाने के रूप में करते हैं, वो कौन कौन सी है? उत्तर, सलगम, प्याज, लहसुन, मूली आदि। प्रश्न तीन, तना जो हम खाते हैं। उत्तर, गन्ना, आलू, अदरक आदि। आप खाते हो ना गन्ना, आलू, अदरक आदि, ये तने का ही रूप है जो धरती के अंदर, आलू अदरक जो धरती के अंदर होते हैं वो तना का ही रूप है। प्रश्न चार, पत्तियां जो खाने के काम आती है। बहुत सारी पत्तियां हैं जिनको हम सब्जी के रूप में या भोजन के रूप में लेते हैं। इनमें से कुछ है जैसे धनिया, पुदीना, मेथी, पालक आदि। इन सबको हम खाने के रूप में काम करते हैं, लेते हैं, काम में लेते हैं। इस प्रकार हमने आज ये पाठ पूरा समझा। ये आपको कक्षा कार्य सुंदर सुंदर लिखावट में अपनी कॉपी में करना है और पढ़ाई करके याद भी करना है। धन्यवाद।